एक दिन ग्राणपा पेड के पास खड़े कुछ देख रहे थे। डोलू ने ग्राणपा को देखा और पूछा ग्राणपा ग्राणपा आप पेड के पास खड़े होके क्या कर रहे हैं। ग्राणपा ने डोलू को कहा, मैं अपनी चाबी देख रहा हूँ डोलू, बंदरों ने मुझसे चीम कर पेड की डाल पर लटका दी हैं, अब मैं घर कैसे जाओंगा। धोलू ने ग्राणपा की बात सुनी और पेड पर देखा, धोलू को क्या दिखा, पेड पर चाबी के साथ साथ एक बहुत ही स्वादिष्ट फल भी था, धोलू ने ग्राणपा को कहा, आप चिंता न कीजे ग्राणपा, मैं आपकी पदद करूँगा, अब क्या मैं आपकी चड़ी ले सकता हूँ, ग्राणपा ने कहा, ये चड़ी डोलू, आहां हां, तुम ये चड़ी ले सकते हो, ग्राणपा ने अपनी चड़ी डोलू को दे दी, ज़ी लेकर डोलू ने डाल को नीचे खीचा और चाबी नीचे आ गई, चाबी के साथ साथ वो फल भी नीचे आ ग्रैन्पा को देते हुए डोलू ने कहा यह लिजी ग्रैन्पा आपकी चाबी नीचे आ गए ग्रैन्पा ने डोलू को कहा तेंक यू डोलू तुम बहुत अच्छे हो तुमने मेरी मदद जो की डोलू ने कहा ग्रैन्पा बडो की मदद दूना तो हमारा फर्ज होता है है और यह देखे न मुझे तो फल भी मिल गया तो बच्चो आज हमने क्या सिखा हमें हमेशा बडो की मदद करनी चाहिए और हमें भी कुछ न कुछ जरूर मिल जाएगा कैसे है आप यूग अगर आपको हमारा कानल पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बेर अलकें दबाग दीजिए